नमस्कार साथियों, मैं शालिनी आनंद। भारतीय संविधान में एक बालिग लड़का और लड़की अपने मर्जी से शादी कर सकते हैं, ये अधिकार भारतीय संविधान देता है। तो यहाँ पे साक्षी मिश्रा, बरेली की रहने वाली साक्षी मिश्रा और अजितेश ने भागकर शादी की। साक्षी मिश्रा ने काफ़ी टीवी चैनलों पर और सोशल मीडिया पर अपनी बात रखी कि उनके जान को खतरा है, उनके पिता से राजेश मिश्रा और पप्पू भरतौल और उनके भाई से उनकी जान को खतरा है, क्योंकि उन्होंने एक दलित लड़के के साथ शादी की है, वो भी आ, उनकी रजामंदी नहीं थी उनके परिवार वालों की, भाग के शादी करनी पड़ी। साक्षी मिश्रा कई सारे इंटरव्यू में उन्होंने बताया, टीवी चैनलों पर भी उन्होंने अपनी आप बीती सुनाई है और बताया है कि किस तरह से उनको मजबूर किया गया था। साक्षी मिश्रा को घर पे बंद कर दिया गया था और उन पे उनको मारा पीटा भी जाता था, बाहर निकलने नहीं दिया जाता था। आखिर साक्षी मिश्रा मजबूर हो गई थी अपना फैसला खुद लेने के लिए, वो उन्हें अपनी तरह से अजितेश के साथ पूरी ज़िंदगी बिताने के लिए, उनसे शादी करने के लिए, क्योंकि उनका परिवार कभी नहीं चाहता कि अजितेश से शादी हो, क्योंकि अजितेश एक दलित लड़का है। इसलिए राजेश मिश्रा जो बीजेपी विधायक है, इसीलिए साक्षी मिश्रा की फैमिली कभी नहीं चाहती कि राजेश की अजितेश से उनकी शादी हो। साक्षी मिश्रा अपनी आप बीती बताती हैं और कहती हैं कि जब मुझे काफ़ी बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया गया तो मुझे घर छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा और हम दोनों ने मिलकर भाग कर शादी कर ली। ये लोग बताते हैं कि काफ़ी देर बाद जब ये लोग भागे थे, भाग के शादी किया था, एक होटल में भी रुके थे, वहाँ पर आ, इनके पिताजी और इनके भाई के कुछ भेजे हुए गुंडों ने इनका पीछा किया था, उनको जान से मारने की धमकी दी थी। और अपनी सुरक्षा को लेकर, अपने बचाव को लेकर साक्षी मिश्रा ने एक वीडियो लाइव पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने बताया है कि उनके और पापा और उनके भाई के द्वारा उनकी जान को खतरा है, उनको मारने के लिए गुंडे भेजे गए थे। इसे लेकर पुलिस प्रशासन संज्ञान में आई और काफ़ी शासन प्रशासन पूरा जागा और उनकी मदद के लिए अभी भी तत्पर है और वो अभी भी सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। सवाल यह उठता है कि साक्षी मिश्रा अगर ब्राह्मण हैं और अजितेश दलित हैं, जितनी भी उच्च कम्युनिटी के लोग हैं वो यही कहते हैं कि हिंदू धर्म, हम लोग हिंदू हैं, हिंदुत्व को बढ़ावा देते हैं, तो इसमें बुरा मानने वाली बात नहीं है कोई, क्योंकि साक्षी मिश्रा ने अजितेश से शादी करके कोई गलत नहीं किया, क्योंकि अजितेश भी एक हिंदू ही हैं, बेशक दलित हैं लेकिन हिंदू हैं, क्योंकि अजितेश मिश्रा अम्बेडकरवादी नहीं हैं। उनकी ऐसी कोई पोस्ट, ऐसी कोई तस्वीर नहीं सामने आई कि जिससे लगे कि वो अम्बेडकरवादी हैं। वो तो राम राम भी बोलते हैं, जय श्री राम के नारे भी लगाते हैं, तो फिर ये क्यों नहीं कबूल किया जाता कि वो हिंदू हैं? क्यों इसे नकारा गया? क्यों इसकी खिलाफत की गई कि वो दलित हैं? क्या ये सिर्फ महज एक जाति के नाम पर था? क्या वो दलित थे इसलिए साक्षी मिश्रा के फैसले को नकारा गया? अगर यहीं पर कोई अदर कास्ट होता तो क्या साक्षी का साथ नहीं दिया जाता? साक्षी एक ब्राह्मण है और अजितेश एक दलित हैं, बस यहाँ पे एक जातिवाद का खेल है और कुछ नहीं। क्योंकि यहाँ पे लोग तो बोलते हैं, मैं पॉलिटिक्स करते हैं जाति के नाम पर कि आप हम हिंदू हैं, हिंदू हैं, हिंदुत्व को कायम रखेंगे, सभी हमारे S C S T O B C भाई हिंदू हैं। जब हिंदुत्व की बात करते हैं, दम भरते, जब वही हिंदू के, जब वही हिंदुत्व का धर्म निभाने की बात आती है तो पीछे हट जाते हैं। तब वहाँ पे तुम दलित हो, तुम ये हो, तुम वो हो, तब ये सारा आ जाता है। तब नहीं आ, किया जाता है कि हिंदू हो, मतलब वोट इलेक्शन में जीतने के लिए वोट चाहिए, वो दलित का चाहिए। जब वो रिश्ता बनाने की बात आती है तो दलित समझ के इनकार कर दिया जाता है। क्यों? क्या साक्षी मिश्रा अजितेश का इसलिए खिलाफत किया गया क्योंकि वो दलित है? लेकिन दलित है, आप ही लोग बोलते हैं कि दलित है या है वो, लेकिन एक हिंदू है। तो हिंदुत्व का दम अगर भरते हैं तो अजितेश को अपनाइए, क्योंकि अजितेश तो पूरी तरह से हिंदू है। दलित है तो क्या हुआ, अम्बेडकरवादी तो नहीं है, बाबा साहब के फॉलोअर तो नहीं है ना। ना वो बाईस प्रतिज्ञाओं को मानते हैं, ना वो पंचशील को मानते हैं, तो फिर कैसे अम्बेडकर? वो तो पूरे प्योर हिंदू है, क्योंकि वो जय श्री राम भी बोलते हैं, आपके हिंदू तो आप ही की तरह है वो। तो खिलाफत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। इन्हीं के चलते साक्षी मिश्रा और उनके पति अजितेश को पुलिस सुरक्षा प्रदान की गई है। दरअसल अदालत से बाहर निकलते वक्त कुछ वकीलों ने उन पर हमला बोल दिया था और मारपीट हुई थी, जिसे लेकर साक्षी मिश्रा और उनके पति अजितेश ने साक्षी मिश्रा के पिता राजेश मिश्रा से बचाव के लिए अदालत से अपनी सुरक्षा का अनुरोध किया है। आपको बता दें कि सोशल वर्कर सूरज कुमार बौद्ध, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अवेयरनेस मिशन चला रहे हैं और S C S T O B C minorities को जागरूक कर रहे हैं, और उन्होंने साक्षी मिश्रा और अजितेश पर एक अच्छी सी पोस्ट की है अपने फेसबुक पेज पर, जिस पे उन्होंने लिखा है, प्रिय अजितेश व साक्षी मिश्रा, सबसे पहले आप दोनों को शादी की बहुत बहुत बधाई।
साक्षी व आपका भागकर शादी करना, लाइव आकर सारी स्थिति को सार्वजनिक करना एवं अपनी सुरक्षा के लिए हाई कोर्ट में याचिका दायर करना बहुत ही उचित और सूझबूझ भरा संवैधानिक कदम है। जिस लड़की का भाई पिस्टल लेकर घूमता हो, जिस लड़की के घर वाले जोड़े को मारने के लिए गुंडे भेज रहे हों, तो उस लड़की का भयभीत होना स्वाभाविक है। आप सचेत रहें और अपना ख्याल रखें, लेकिन डरें नहीं। हम सभी भीम सैनिक आपकी सुरक्षा के लिए तैयार हैं। हालांकि साक्षी के पिता को अपने बेटी के फैसले का सम्मान करना चाहिए। मैंने अजितेश के बारे में गहराई से जानने की कोशिश किया तो हमें जानकारी मिली कि अजितेश ने आज तक बहुजन समाज के लिए कुछ भी नहीं किया। शायद ही आपने बाबा साहेब की कोई रचना पढ़ी हो। आपकी सारी तस्वीर पोगा पाखंड से घिरा हुआ मिला, मगर अफसोस की बात बाबा साहेब एवं अन्य महापुरुषों के साथ आपकी एक भी तस्वीर नहीं मिली। हालांकि आप मिशन के लिए कुछ किए हों अथवा नहीं, पर बावजूद इसके संविधान आपको आज़ादी देता है। इस बात को साक्षी के पिता व समस्त बहुजन समाज को समझना होगा। इसी वजह से भीम सैनिकों ने आपका साथ दिया, क्योंकि हम संविधान का सम्मान करते हैं। आज अजितेश और साक्षी मिश्रा को संविधान की अहमियत पता चल गया होगा। मत भूलना कि तुम्हारे अनुसूचित जाति होने की वजह से साक्षी मिश्रा आपसे प्यार नहीं की है, बल्कि आपके मिशनरी न होने व हिंदू धार्मिक संरचना को बढ़ावा देना तुम दोनों में प्यार होने का एक बड़ा कारण है। आज जब मुसीबत में पड़े हो तो बाबा साहेब और उनकी कौम याद आ रही है। अम्बेडकरवादी होते तो शायद कोई प्यार ही नहीं होता आप दोनों के बीच में। अब साक्षी मिश्रा को संविधान पढ़ाओ और यह पढ़ाओ कि तथागत बुद्ध, महावीर स्वामी, गुरु नानक, ज्योतिबा फूले, माता सावित्रीबाई फूले, फातिमा बेगम व बाबा साहेब की महिलाओं की कितनी लड़ाई लड़े हैं, ताकि साक्षी मिश्रा भी लोगों में जागृत पैदा कर सके कि बाबा साहेब ने सभी शूद्र महिलाओं के लिए क्या कुछ नहीं किया। हम आपसे उम्मीद करते हैं कि अब आप मनुवादी घेराबंदी तोड़कर बाहर निकलेंगे और बाबा साहेब की विचारधारा को आगे बढ़ाएंगे। आपका सूरज कुमार बौद्ध, भारतीय संविधान जागरूकता मिशन। तो आपने देखा साक्षी मिश्रा और अजितेश पर सूरज कुमार की पोस्ट। अगर जातिवाद की बात है तो इंटर मैरिज कास्ट अगर शादियां होंगी तभी शायद ये जातिवाद रूपी जो ये जहर है ये शायद धीरे धीरे ख़त्म हो सकता है। और ये साक्षी मिश्रा ने ये सिद्ध कर दिया, प्रूव कर दिया है कि वो इसके लिए पूरी भरपूर तैयार करे। सैल्यूट करती हूँ साक्षी मिश्रा आपको कि आपने एक डंके की चोट पर आकर आपने ऐसा कदम उठाया है, तो ये बहुत ही एक नारी शक्ति के लिए बहुत ही सराहनीय कार्य है। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि ये साक्षी मिश्रा ने कोई नया काम नहीं किया है कि एक ब्राह्मण लड़की ने एक दलित लड़के से शादी किया हो। समाज में काफ़ी ऐसे दंपति हैं जो ब्राह्मण लड़की और दलित लड़के से शादी किया है। बस फ़र्क इतना है कि साक्षी मिश्रा और अजितेश की ये एकदम कवर स्टोरी बन गई है और सोशल मीडिया पर हर तरफ छाए हुए हैं, क्योंकि इसका भी एक रीज़न है। सबसे बड़ी बात ये कि और भी जितनी ब्राह्मण लड़कियां और दलित लड़कों ने एक साथ शादी किया है, वो कहीं ना कहीं ऊंचे पद पर हैं, कहीं आईएएस हैं, पीसीएस हैं, अधिकारी किसी ना किसी ऊंचे पद पर हैं। तब किसी उच्च वर्ग के लड़की के परिवार वालों को ये ऑब्जेक्शन नहीं हुआ कि वो दलित है, आपने दलित से शादी क्यों किया, क्योंकि वो जानते हैं कि हमारी लड़की ने अगर शादी किया है तो लड़का ऊंचे पद पर है, पहुंच पर हमारी लड़की खुश रहेगी। इसलिए ये बात किसी ने आज तक नहीं उठाई, ना शायद एक साथ रह रहे हो, खुश भी हैं। शायद अजितेश अभी कोई ऊंची पोस्ट पर नहीं है, शायद अजितेश अभी उस तरह से नहीं है जिस तरह से उनके परिवार वाले चाहते हैं, तो शायद इसलिए ये मुद्दा है। अगर यहीं पर अजितेश एक I S P C S होता, अधिकारी होता, किसी ऊंची पोस्ट पर होता, तो शायद ये साक्षी मिश्रा से खुशी खुशी परिवार के साथ शादी कर रहे होते हो और इस तरह से इनको अपनी जान बचाने के लिए दर दर भटकना नहीं पड़ता, लोगों से गुहार नहीं मचानी होती कि मेरी जान बचा लीजिए। तो इस बात का भी इतना इशू नहीं बनाया जाए कि साक्षी मिश्रा एक ब्राह्मण है और अजितेश एक दलित हैं, क्योंकि अजितेश दलित हैं लेकिन वो प्योर हिंदू हैं। तो इसमें साक्षी मिश्रा के परिवार वालों को, रिश्तेदारों को ऑब्जेक्शन नहीं होनी चाहिए। हालांकि मैंने अभी काफ़ी सारा साक्षी मिश्रा और अजितेश का इंटरव्यू देखा था, कई सारे टीवी चैनलों पर इनका इंटरव्यू चल रहा था, कुछ पत्रकार उनसे उल्टे सवाल कर रहे थे, लेकिन किसी ने जाति पर सवाल नहीं पूछा कि साक्षी मिश्रा आ, जिसके लिए ये पूरा मुद्दा उठाया, ये मुद्दा इसलिए उठाया क्योंकि ये जातिवाद को, जातिवाद पर ये मुद्दा उठाया, तो जातिवाद पर जो मेन इसकी जड़ है उस पर सवाल नहीं किया गया। ऐसे सवाल किए गए जिनका कोई महत्व नहीं है। पूरे S C S T O B C minorities के लोगों से मैं यही कहना चाहूँगी कि आप देख लीजिए जातिवाद का कितना जहर भरा पड़ा है। जब आपसे वोट लेने की बारी आती है तो अपना समाज की बात करते हैं कि आप अपने समाज के हो, आप हिंदू हो, आप हमारे लिए हो, हम आपके लिए हैं। और वही जब अधिकार देने की बात आती है तो आप दलित हो जाते हो, आपको जातियों में बांट दिया जाता है, आपका कोई अस्तित्व नहीं रहता है, आपको नीची निगाहों से देखा जाता है। मतलब पूरे बहुजन समाज को एक तरह से बेवकूफ़ बनाने का काम है। दलितों की वोट लेकर आप विधायक, एमएलए, प्रधानमंत्री, पीएम सब बन जाते हो, और जब वही उनके अधिकारों की बात आती है, उनसे बराबरी की बात आती है, तो आप पीछे हट जाते हो। ऐसे ही एक और खबर के लिए मैं उपस्थित होंगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।